हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manisha Joshi from root to web. आज मैं आपको बताऊंगी कैसे आपको टेक्स्ट वर्टिकली अलाइन करना है। सो, मैंने एक पेज क्रिएट किया है ऑलरेडी, उसे हम एडिट विद एलिमेंटर पे कर देंगे। सो एडिट विद एलिमेंटर के करने के बाद आपको लेना है हेडिंग। सो हेडिंग जो है आपको जहाँ पे जिस सेक्शन में या जिस पेज में आपको जो वो टेक्स्ट वर्टिकली अलाइन करना है वहाँ आपको वो टेक्स्ट लेना है, ठीक है। अभी यहाँ पे मैंने इस सेक्शन के अंदर टेक्स्ट लिया है। अगर आपको अलग सेक्शन बनाना है और उस सेक्शन के अंदर आपको लेना है, मतलब उस सेक्शन के अंदर वर्टिकली अलाइन करना है, तो आपको टेक्स्ट उधर लेना है। बेसिकली जहाँ पे आपको अगर पूरे बॉडी में करना है तो आपको एक अलग से इसको लेना पड़ेगा। पूरे बॉडी में एक हम एक सेक्शन ऐड कर देंगे अलग से और वहाँ पे क्या करेंगे, टेक्स्ट को ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैं टेक्स्ट ऐड कर देती हूँ। सो इस तरह जहाँ पे हमें टेक्स्ट वर्टिकली अलाइन दिखाना है वहाँ पे वो टेक्स्ट को ऐड करना है। उसके बाद हमें जाना है एडवांस में। सो, मैंने अभी ये बॉडी में ले लिया, इससे मैं डिलीट कर देती हूँ। सो, अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, टेक्स्ट के एडवांस में जाएंगे, उसका पोजीशनिंग जो है उसे ऑब्सोल्यूट कर देंगे, ठीक है। अगर किसी को पता नहीं है position, C S S position absolute और आ, क्या बोलते हैं C S S position relative क्या है, तो मैंने सी एस एस में पढ़ाया है ऑब्सोल्यूट और C S S relative position, आप देख सकते हो मेरे वीडियो में। ओके, तो यहाँ पे हम उसका पोजीशन ऑब्सोल्यूट करेंगे और एक छोटी सी सी एस एस क्लास देंगे। तो सबसे पहले हम एडवांस में जाके सी एस एस क्लास में जाएंगे और यहाँ पे एक मैं क्लास दे देती हूँ वर्टिकल करके और उसे कस्टम सी एस एस दे देते हैं। तो यहाँ पे आ जाएगा डॉट वर्टिकल, सेकेंड, हाँ डॉट वर्टिकल, जो क्लास मैंने ऊपर दी थी वही एक छोटा सा क्लास देंगे हम उसे, ट्रांसफॉर्म रोटेट और यहाँ पे डिग्री लिखनी है तो हम लिखेंगे माइनस नाइन्टी डिग्री। तो ये देखिए रोटेट हो गया माइनस नाइन्टी डिग्री, ये देख सकते हो आप वर्टिकली अलाइन हो गया है, ठीक है। और अगर हम इसे ऐसे नॉर्मल नाइन्टी डिग्री लिखेंगे तो ये देखिए ये ऊपर के साइड रोटेट हो गया है, तो अभी दिख नहीं रहा है, वो ऊपर की साइड रोटेट हो गया है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, माइनस नाइन्टी डिग्री कर देंगे तो ये इस साइड रोटेट हो जाएगा। तो बेसिकली माइनस नाइन्टी डिग्री ऐसे ही टेक्स्ट को दिखाया जाता है वर्टिकली। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसे हिला, इसे आजू बाजू सरकाना पड़ेगा, उसके लिए हमें रिस्पॉन्स पोजीशनिंग में वापस जाना है। यहाँ पे आपको हॉरिजॉन्टल ओरिएंटेशन जो है वो आपको यूज़ होगा, ऑफसेट एंड ये देखिए ऑफसेट अगर हम इस साइड लेके जाएंगे तो ये इस साइड हो जाएगा और ये ऊपर नीचे करने के लिए, ये देखिए। अब इसे मैं अपडेट करती हूँ और हमें प्रीव्यू करते हैं इसे। तो ये देखिए टेक्स्ट जो है मेरा वर्टिकली अलाइन हो गया है, ऐड योर टेक्स्ट here. तो ये देखिए इमेज के जो है यहाँ पे मैंने टेक्स्ट ऐड कर दिया। अब आप चाहते हो थोड़ा आगे पीछे करना तो आप ऑफसेट यूज़ करके इसको आगे या पीछे किस किस साइड भी आप कर सकते हो। ये देखिए नीचे ऊपर नीचे, ये देखिए। सो बेसिकली टेक्स्ट इस तरह वर्टिकली अलाइन होता है। इसे हम अपडेट कर दें।
सो ये देखिए अभी जो है लेफ्ट में वर्टिकली अलाइन हो गया। सो इसे इस तरह आप वर्टिकली अलाइन कर सकते हो माइनस नाइन्टी डिग्री। तो आपको बेसिकली कुछ करना नहीं है, उस टेक्स्ट को एब्सोल्यूट करना है और उसको एक छोटी सी सी एस एस क्लास देनी है रोटेट करके, और बाद में ऑफ सेट से आप जहाँ चाहिए वहाँ पे वर्टिकली उसको डाल सकते हो। तो आई होप आपको पता चला हो कि कैसे वर्टिकली अलाइन करना है टेक्स्ट को। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और सब, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you.